हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके साथ हूँ। अभी तक हमारी Pregnancy Series में हमने बात करी 1st trimester, 2nd trimester, 3rd trimester का, और अब हम पहुँच चुके हैं इस जर्नी के एंड सेशन की तरफ, यानी नॉर्मल लेबर की तरफ या डिलीवरी की तरफ। जैसे जैसे पूरा 9 मंथ कंप्लीट होता है, आपका बेबी बम्प कम्प्लीटली फ्लरिश करने लगता है। आप एंजॉय कर रही हैं अपना pregnancy के पूरे 9 मंथ, और 9 मंथ के एंड में आके अब आपको थोड़ी चिंता लगने लगी है, थोड़े से परेशानी आपको लगने लगी है कि हाँ, अब चलने फिरने उठने बैठने में अब परेशानी थोड़ी लगने लगी है, थोड़ा उठना भी भारी लगता है, चलने में भी परेशानी आती है। But it is a very happy ending will be there. अगर हम थोड़ी तैयारी करेंगे, थोड़ा अपना मोटिवेशन रखेंगे, अपने आप को फिट रखेंगे, तो ये जर्नी का बहुत ही सुखद अंत होगा और हमें एक अच्छा हंसता खेलता हेल्दी बेबी हमारे हाथों में होगा। उसके लिए हमें क्या तैयारी करनी है, आज हम वीडियो में यही जानेंगे कि एक नॉर्मल delivery के लिए आप क्या-क्या करें जिससे कि आपका प्रसव सामान्य तौर पर हो, वजाइनल delivery हो, सिजेरियन के चांसेस कम हो जाएं और आपका प्रसव पीड़ा यानी लेबर पेन्स थोड़े कम महसूस हों आपको, और आप एक हेल्दी बेबी को जन्म दे सकें। तो इस वीडियो में हम अभी बात कर रहे हैं कुछ एक एक्सरसाइजेस की और मॉर्निंग वॉक routine की और कुछ डाइट की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपना मॉर्निंग routine. जब भी आप सुबह उठती हैं तो मॉर्निंग वॉक ज़रूर कीजिए। मॉर्निंग वॉक 20 मिनट टू 30 मिनट और 40 मिनट, जितना भी आपको अच्छा लगता है, जितना आपकी कैपेसिटी में लगता है उतना आप कर सकती है, कंफर्टेबली कर सकती हैं। और एक खुले स्पेस में आप करें तो बहुत अच्छा होगा। बंद कमरे में ऑक्सीजन का लेवल कम होगा। अगर आप खुले गार्डन में, छत पे अगर आप घूमते हैं और 30-40 मिनट का वॉक करते हैं तो आपके फेफड़ों में बहुत अच्छे से ऑक्सीजन जाएगा। ये ऑक्सीजन आपके बेबी को भी सप्लाई होगा और बेबी की ग्रोथ में बहुत हेल्प मिलेगी। जब आप मॉर्निंग वॉक कर रही हैं, घूम रहे हैं, तो आप थोड़ा सा प्राणायाम ऐड कर सकती हैं, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज साथ में ऐड कर सकती हैं, अनुलोम विलोम आप ऐड कर सकती हैं साथ में, जिससे कि ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो बढ़ाई जा सके और लंग्स की कैपेसिटी अपनी बढ़ सके, जिससे कि जब लेबर पेन्स हों तो अपन जोर लगाना अगर अपने को लगे तो we can prepare our body for that. After morning walk we can do body stretching exercises, जिससे कि बॉडी में थोड़ी सी और स्ट्रेंथ डेवलप होगी और थोड़ा सा बॉडी में खुलापन होगा, मसल्स को स्पेस मिलेगा मूवमेंट के लिए। तो फुल बॉडी स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, साइड बाय साइड बेंडिंग आप कर सकते हैं और साथ में आर्म्स स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज आप कर सकते हैं, आर्म रोटेशन आप कर सकते हैं, जिससे कि थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी आपके काउंट होगी, बॉडी में मूवमेंट टोनस बना रहेगा। फिर हम कुछ उन एक्सरसाइजेस पे ध्यान देंगे, उन्हीं को कंसंट्रेट करेंगे जो कि हमारे पेल्विक मसल्स का मसल्स को स्ट्रेंथन बनाती है, पेल्विक गर्डल के एरिया को थोड़ा सा स्पेस उसके अंदर बढ़ाती है। इस मसल्स हमारे लिए इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि बेबी जब पेल्विक गर्डल से अंदर से पास होगा नॉर्मल delivery के वक्त तो मसल्स शुड बी स्ट्रॉन्ग और रिलैक्स्ड ऑल्सो, कि वहाँ स्पेस क्रिएट होना बहुत ज़रूरी है और आप आराम से एक बच्चे को जन्म दे सकें। तो जो exercises अभी कर सकते हैं नाइन मंथ के एंड की तरफ और जो नॉर्मल delivery को बढ़ाती हैं, अपने को कंफर्ट देती हैं, कुछ एक exercises हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इन exercises में तो लेग अपार्ट करके थोड़ा सा लेग स्ट्रेचिंग आती है, जिसमें आप राइट और लेफ्ट इस तरीके से स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। दूसरा, आप स्क्वाटिंग पोजीशन में बैठ सकते हैं और मलासन कर सकते हैं। स्क्वाटिंग पोजीशन में बैठने से पेल्विक गर्डल का मसल्स जो उसको घुमाती हैं उनका मूवमेंट होता है, उनका स्ट्रेंथनिंग बढ़ता है, पेल्विक गर्डल के अंदर, ब्रिम के अंदर स्पेस क्रिएट होता है और बेबी को अंदर जाने के लिए रास्ता क्रिएट होता है और एक नॉर्मल delivery के लिए आसानी से एक पैसेज तैयार होता है। स्क्वाटिंग के साथ एक मलासन होता है, इसमें थोड़ा सा बैठे बैठे चलती हैं, जिससे कि ये थोड़ा और मसल्स को स्ट्रेंथनिंग मिलती है। इसके साथ में लंजेस exercises आप कर सकती हैं, वो भी काफ़ी फेमस है और अच्छे से आप कर सकती हैं, यू कैन डू. फिर इसके बाद में अगर आप थोड़ा सा बैठ के exercises करती हैं तो उसमें बटरफ्लाई पोज आप ले सकती हैं। बटरफ्लाई पोज में दोनों आप घुटने ओपन करते हैं, अंदर की जो थाइस की मसल्स हैं वो स्ट्रेचिंग होती है और अंदर पेल्विस के अंदर स्पेस क्रिएट होता है। इसके बाद में आप लेटे लेट इस पीछे की तरफ लेट कर फ्रंट ब्रिज एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। फ्रंट ब्रिज exercises में आप लेग्स मोड़ के कमर के निचले हिस्से को ऊपर उठाते हैं, जिससे कि पूरा पेल्विक गर्डल की मसल्स को, बैक की मसल्स को मजबूती मिलती है और मसल्स की एक्सरसाइज अच्छे से होती है और लिगामेंट में खिंचाव होने से स्पेस क्रिएट होता है। इसके बाद में आप इसी को पोजीशन को चेंज करके थोड़ा कैट एंड काउ पोजीशन में जा सकते हैं, जिसमें कि आप हाथों और पैरों पर इस तरीके से आप फोर लेग पोजीशन में आप खड़े हो सकते हैं। उसके बाद में जब स्पाइन का कर्वेचर आप अंदर की तरफ लाएंगे तो that is making cat pose, और जब स्पाइन का कर्वेचर आप बाहर की तरफ ले जाएंगे तो ये बन जाएगा आपका काउ पोज। तो इसी तरीके से ऑल्टरनेटली आप कैट एंड काउ पोज करते हैं तो पेल्विक ब्रीम का, गर्डल का exercises होता है, साथ में आपका स्पाइन का यानी कमर की मसल्स का भी एक्सरसाइज होगा और आपको नॉर्मल delivery के टाइम पे थोड़ी सी स्ट्रेंथन आपकी बढ़ जाएगी। इसके साथ में फिर आप कर सकते हैं कैमल पोज, जिसमें कि आप पीछे की तरफ झुक के और हाथों को पैरों को हाथों से पकड़ते हैं। इसमें भी आपके बैक की मसल्स की exercises होती हैं। आप देख रहे हैं पूरा बैक का कर्वेचर, इसमें पूरा पीछे की तरफ बैक बेंडिंग एक्सरसाइज है, जिससे कि पीठ की मसल्स को मजबूती मिलती है। कैमल पोज जिसमें कि बैक बेंडिंग हो रही है, बैक बेंडिंग के बाद में आप फ्रंट बेंडिंग के लिए आप रैबिट पोज यानी शशांक आसन में जा सकती हैं, जिससे कि जो बैक बेंडिंग का इफेक्ट है वो नलीफाई हो जाए और आपकी मसल्स पूरी तरह से रिलैक्स पोजीशन में आ जाए। तो दिस इज़ शशांक आसन यानी कि रैबिट पोज।
ये भी आपका बेबी बम्प को आगे प्रेशर से थोड़ा सा हेल्प करता है आपके बैक के मसल्स को और एब्डोमिनल मसल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए। अब बारी आती है पेल्विक मसल्स को स्ट्रेंथन करने की। पेल्विक फ्लोर की जो मसल्स हैं, जहाँ से एग्जैक्टली बेबी पास होना है, तो उसके लिए होती है कीजल एक्सरसाइजेस। कीजल एक्सरसाइजेस आप बैठे उठे घूमते फिरते कहीं भी आप कभी भी कर सकते हैं। दिन में पाँच छः बार आप इसे कर सकती हैं। जब भी आप यूरिन जाने के लिए जा रहे हैं या तो उसमें आप यूरिन होल्ड करने की कोशिश कीजिए और तब तक टाइट रखिए तब तक कि अपने आप से रिलैक्स ना हो जाए। इस तरीके से आप नीचे के हिस्से को सिकोड़ती हैं और अपने आप से वो जब लूजन अप हो जाए तब तक आप उसे सिकोड़ के रखिए। इसे कीजल एक्सरसाइजेस बोलते हैं। इससे निचले हिस्से के जो पेल्विक फ्लोर की जो मसल्स हैं वो स्ट्रेंथन होती है और डिलीवरी प्रोसेस आसान होता है। और डिलीवरी के बाद में भी ये एक्सरसाइजेस कंटिन्यू रखनी होती है, जिससे कि आपने प्रोलैप्स के बारे में सुना होगा, जिससे बच्चेदानी नीचे खिसक के आ जाती है, तो उस प्रोलैप्स की संभावना को ये एक्सरसाइजेस कम कर देती हैं। तो ये तो सब हो गई हमारी फिजिकल एक्सरसाइजेज, जिससे कि हमने पेल्विक गर्डल की मसल्स और बैक की मसल्स के स्ट्रेंथनिंग के लिए अपन ने एक्सरसाइजेस की हैं और ये रेगुलर करनी है। लेकिन अगर आपको ये एक्सरसाइजेस करते समय नोजिया, वॉमिटिंग, पेट दर्द या किसी तरह की कोई प्रॉब्लम लग रही है कि आपको लग रहा है कि कोई अनईजीनेस आपको लग रहा है, तो आप ये एक्सरसाइजेस वहीं रोक दीजिए और ये एक्सरसाइजेस बिना सुपरविज़न के आप कभी ना करिए, क्योंकि आपका इस pregnancy के नाइन्थ मंथ के एंड पे बेबी बम्प पूरा फ्लरिश है, बैक का कर्वेचर आपका अंदर आ चुका है, तो बॉडी का बैलेंस थोड़ा सा अनस्टेबल रहता है। तो आप जब भी एक्सरसाइज करें अपने फैमिली के किसी भी मेंबर की सहायता ले सकती हैं, किसी ट्रेन टीचर के साथ आप कर सकती हैं या आप अपने पार्टनर के साथ एक्सरसाइज कर सकती हैं। बिना सुपरविज़न के एक्सरसाइजेस ना कीजिए, क्योंकि आ, कुछ भी बैलेंस बिगड़ता है, कुछ चोट लग सकती है और कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और उतनी ही एक्सरसाइज करनी है जितने कि आपके कंफर्ट जोन में हो। अगर आपने नाइन मंथ से कभी एक्सरसाइजेस नहीं की हैं और बिल्कुल आप नई हैं और अब एकदम से आप नई चीज़ें ना ट्राई कीजिए, और करें तो बहुत ही हल्के से, कम से और विदाउट सुपरविज़न ना करें। इनके सबके साथ में फिज़िकल एक्टिविटी के साथ में मेडिटेशन भी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज़ स्ट्रेस फ्री रहना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप इस चीज़ का स्ट्रेस लेती हैं कि बेबी कैसे होगा, कितना दर्द होगा, कितनी परेशानी आएगी, how can I handle it, तो ये चिंताएँ भी आपके बच्चे पे थोड़ा बुरा असर डालती हैं और आपके इस प्रोसेस को थोड़ा सा आपके लिए हैवी बना देंगी। तो थोड़ा सा मेडिटेशन अगर आप साथ में सुबह सुबह करते हैं तो definitely it will keep you cool, calm and relax, and it will also ease your process of birth and you can handle it very easily, because if you mentally prepare for the process of birth then you can give your birth birthing process will you enjoy actually. ये बहुत ही आ, सुखद एहसास है, माँ बनने का एहसास है जो कि ज़िंदगी में एक या दो बार मिलना है। उसके लिए अगर हम मेंटली प्रिपेयर रहते हैं और उसको इस तरीके से बर्डन अगर अपन नहीं लेते हैं कि मेरा कैसे होगा, क्या होगा, तो डेफिनेटली आप इस चीज़ से उबर पाएंगी। तो मेडिटेशन इस चीज़ के लिए बहुत रिलैक्सिंग होगा, बहुत हेल्पफुल होगा, तो you can do that also. तो अभी तक इस वीडियो में अपन ने जान लिया कि हमें कौन-कौन सी फिजिकल एक्सरसाइजेस करनी है और कैसे मेडिटेशन करना है और हम कैसे अपने बर्थिंग प्रोसेस को स्मूथ बना सकते हैं, ईजी बना सकते हैं। और इस दौरान अगर आपको कहीं भी लगता है कि कुछ ब्लीडिंग हो रही है, कुछ लीकिंग हो रही है, पानी जैसा कुछ निकल रहा है, या लगातार रुक रुक के दर्द आ रहे हैं आपको, पिछले कमर के पिछले हिस्से से आगे के हिस्से में आ रहे हैं, क्रैम्प्स आ रहे हैं, या आपको लग रहा है कि बेबी नहीं घूम रहा है, बेबी की मूवमेंट आपको फील करने में दिक्कत लग रही है, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर रिपोर्ट कीजिए, बिकॉज ये सारे ये साइन हैं आपके कि लेबर पेन स्टार्ट होने वाले हैं या हो चुके हैं और आप एक बेबी को बर्थ जन्म देने के लिए अब रेडी हैं। तो एंजॉय कीजिए अपनी pregnancy की इस ब्यूटीफुल जर्नी को हमारे साथ और बने रहिए। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप हमें इनबॉक्स ज़रूर कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने जयपुर दूरबीन के यूट्यूब चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंत कीजिए ताकि आगे के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और उसके लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।